स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे prerana tv channel के तरफ से दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे prerana tv channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे prerana tv channel को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, स्वयं सहायता समूह की सखियों ने जमा कराए निस्तारित बिल। जी हाँ, औरैया विद्युत विभाग की ओर से उपभोक्ताओं को बिजली बिल अदायगी में राहत देने लगी हैं स्वयं सहायता समूह की महिला। जी हाँ दीदी, औरैया विद्युत विभाग की ओर से उपभोक्ताओं को बिजली बिल अदायगी में राहत देने के लिए एक मुफ्त समाधान योजना की सौगात दी गई है। 21 सितंबर से पूर्व के बिलों को नवंबर माह के अंत तक बकाया जमा करने पर सरचार्जर में छूट की सहूलियत दी जा रही है। त्यौहार पर छुट्टियों के चलते योजना प्रभावित न हो, इसके लिए विभाग की ओर से रविवार को भी बकाया का निस्तारण बिल जमा कराया गया। शहर स्थित सर्किल कार्यालय पर रविवार को बिजली बिल जमा कराने के लिए काउंटर खुले रहे। स्वयं सहायता समूह की सखी प्रियंका ने करीब 50 से अधिक उपभोक्ताओं के बिजली बिलों के निस्तारण का करते हुए चालीस हजार रुपये का राजस्व जमा कराया। औरैया व दिबियापुर उपखंड के अलावा अन्य उपकेंद्रों व ऑनलाइन केंद्रों पर विभाग के कर्मचारियों ने गुड़े पाँच स्थान पर शिविर लगाकर उपभोक्ताओं के बिलों का निस्तारण करते हुए बकाया बिल जमा कराया। अधीक्षण अभियंता दिनेश कुमार दोहरे ने बताया कि दीपावली अवकाश की भरपाई के लिए रविवार को काम जारी रखा गया। समाधान योजना का लाभ अधिक से अधिक उपभोक्ताओं को मिले, इसके लिए जरूरी प्रबंध किए जा रहे हैं। कौशल विकास प्रशिक्षण केंद्र का हुआ शुभारंभ। चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय आजीविका।